क्या आप hitting करते हुए आउट हो जाते हो अपने bat speed की वजह से? क्या आप अपनी bat swing की स्पीड इंक्रीज करना चाहते हो घर पर प्रैक्टिस करके? अगर इन दोनों क्वेश्चंस में से किसी का भी आंसर हाँ है तो ये वीडियो आपके लिए है। अगर आपको आज की वीडियो पसंद है और आपको कुछ भी सीखने को मिले तो वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट में यार जिस प्लेयर की सबसे ज्यादा तेज bat speed आपको लगती है उनका नाम कमेंट सेक्शन में मेरे को जरूर बताना। अब बिना टाइम वेस्ट किए हम चलते हैं वीडियो पर। हेलो क्रिकेटर्स, cricket Cardio की एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आप में से काफी सारे लोग कमेंट करते रहते थे कि मैं प्रैक्टिस एट होम की कोई भी वीडियो नहीं ला रहा हूं और हाँ bat swing के ऊपर मुझे एक वीडियो लानी चाहिए। तो आज की वीडियो हर एक बैट्समैन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपकी bat swing ही अच्छी नहीं होगी तो आप अच्छे से hitting नहीं कर पाएंगे। आपकी बॉल भले कनेक्ट होगी बट जब तक शॉट के पीछे पावर नहीं होगी, स्ट्रेंथ नहीं होगी, तो बॉल बाउंड्री लाइन के बाहर नहीं जा पाएगी। तो आज सबसे पहले हम बात करेंगे क्या क्या फैक्टर्स पे डिपेंड करती है आपकी बैट की स्विंग और उसके बाद कैसे आप इंक्रीज कर सकते हो अपने बैट की स्विंग और क्या क्या ड्रिल्स आप प्रैक्टिस कर सकते हो, इन सारी चीजों के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो क्रिकेटर्स, तीन मेन फैक्टर्स होते हैं जिस पे आपकी bat swing डिपेंड करती है। सबसे पहले आती है आपकी ग्रिपिंग, आप बैट को कैसे ग्रिप कर रहे हो। सेकंड आपका आता है स्टांस, जो एक बैट्समैन बॉल खेलने से पहले स्टांस लेता है उस पर भी आपकी bat swing बहुत ज्यादा डिपेंड करती है। और थर्ड आती है आपकी बैक लिफ्ट। जैसे ही बैट्समैन स्टांस ले लेता है उसके बाद जो बैक लिफ्ट रहती है और उसकी जो मूवमेंट होती है लास्ट में, ये तीन फैक्टर्स बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं आपकी bat swing के ऊपर। अब सबसे पहले हम ग्रिपिंग की बात करें तो ये देखिए, आपका जो टॉप हैंड रहेगा वो ऐसे वी शेप बना के पीछे की साइड स्लाइड करेगा और आपको यहाँ पे ग्रिप कर लेना है। उसी तरीके से आपको टॉप हैंड भी ऐसे वी शेप बना के स्लाइड कर देना और यहाँ पे ग्रिप कर लेना है। आपके जो ये दोनों हैंड की ग्रिपिंग होएगी, ये देखो ये सिंगल लाइन में होने वाली है, इसकी वजह से आपको अच्छे से कंट्रोल मिलेगा और आप अच्छे से bat swing कर पाओगे। और एक बात और ध्यान में रखिए, दोनों हाथों की सेम स्ट्रेंथ रहनी चाहिए बैट को पकड़ने में। अब सेकंड पॉइंट में हम अपने स्टांस के बारे में बात करते हैं। स्टांस में देखो मैंने बहुत सारी वीडियोस ऑलरेडी बना रखी है, आई बटन पे लिंक भी आ रहा होगा स्टांस के लिए, कैसे आपको अच्छे से वेट डिस्ट्रीब्यूट करना है प्रॉपर। अगर आपको पूरी डिटेल चाहिए तो ये वाली वीडियो आप देख लीजिए। अब स्टांस में आपको देखो, मैं छोटा सा आपको बता देता हूं, जो आपकी शोल्डर डिस्टेंस होगी उतना ही आपका फुट का डिस्टेंस होना चाहिए। और ये जो आपका हेड साइडवेज जाएगा, आपको ये ना ज्यादा आगे रखना है ना ज्यादा पीछे रखना है, आपको नॉर्मल आपका जो ये हेड है ये सेंटर में रहना चाहिए, ना ज्यादा पीछे ना ज्यादा आगे। अब इसकी वजह से आपका क्या रहेगा, ये देखो अगर आप ज्यादा आगे रखते हो तो ये आपके यहाँ पे लॉक हो जाएंगे हाथ, तो आप अपने हाथ बॉल की तरफ फेंक दोगे। तो आपको सेंटर में रखना है हेड ताकि आपकी मूवमेंट अच्छे से हो पाए। आपको अगर पीछे जाना है तो पीछे आप बैक फुट पे अच्छे से खेल सको, अगर आपको आगे जाना है तो फ्रंट फुट पे अच्छे से खेल सको। अब क्रिकेटर्स, थर्ड फैक्टर में हम बात करेंगे बैकलिफ्ट और मूवमेंट के ऊपर। मूवमेंट मतलब आपकी जो bat swing की मूवमेंट होने वाली है वो कैसे होएगी। बैकलिफ्ट में देखो, विद बैट मैं आपको दिखा देता हूं, ये वाली जो फोर आर्म रहेगी ये आपकी पैरेलल रहेगी ग्राउंड से, और वैसे ही सेम आपकी जो बॉटम हैंड की है, बॉटम हैंड का भी आपका फोर आर्म पैरेलल रहेगा। मैं आपको विदाउट बैट दिखा देता हूं, ये देखो, ये पैरेलल और ये वाला भी आपका पैरेलल रहेगा बैक लिफ्ट लेते हुए। साइडवेज भी मैं आपको दिखा देता हूं, ये देखिए ये वाला पैरेलल और ये वाला भी पैरेलल। अब बात आती है कि आप अपने bat swing को कैसे तेज कर सकते हो। यार देखो, काफी सारे लोग ये बोलते होंगे आपको कि यार आप हट्टे कट्टे होने चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। आपने इंडिया के प्लेयर्स जैसे हार्दिक पांड्या, हट्टे कट्टे नहीं है, इतने मोटे नहीं है, बट उनकी बॉडी में स्ट्रेंथ काफी ज्यादा है और कुछ फैक्टर्स को वो ज्वाइन करके वो अपने बैट में ट्रांसफर करके वो बहुत ही अच्छी स्विंग की वजह से लंबे लंबे छक्के लगा देते हैं। आप सभी ने देखा ही होगा। तो यार सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, जो मैंने आपको बेस बताया था, जो आपको स्टांस बताया था, स्टांस की वजह से एक आपको फोर्स मिलती है और फोर्स आपकी बॉडी में ऊपर आती है और उसके बाद जैसे ही आपकी शोल्डर और ये जो फोर आर्म की स्ट्रेंथ है ये एक साथ ज्वाइन होके आपके बैट में यहाँ पे ट्रांसफर होती है, इसकी वजह से आपकी bat swing तेज होती है। अब क्रिकेटर्स जिन बैट्समैनों की लो बैक लिफ्ट है, अब ये देखिए मान लीजिए इतनी बैक लिफ्ट है, तो इनके एडवांटेजेस भी होते हैं और डिसएडवांटेजेस भी होते हैं। एडवांटेजेस में आपको बताऊं, आपने चेतेश्वर पुजारा को तो देखा ही होगा, वो टेस्ट मैच में काफी लो बैक लिफ्ट रखते हैं, इतनी बैक लिफ्ट रखते हैं, उसकी वजह से उनका बहुत जल्दी बैट ऊपर आ जाता है बॉल पे डिफेंस के लिए। तो जिन जिन बैट्समैनों की लो बैक लिफ्ट है उनको इंप्रूव करने के लिए आज मैं आपको तीन ड्रिल बताने वाला हूं और ये तीन ड्रिल्स आपको छोटी सी जगह चाहिए घर में, तो आप ये आसानी से प्रैक्टिस कर पाओगे। अब चलते हैं हम सीधा ड्रिल्स पर। तो क्रिकेटर सबसे पहले ड्रिल हम करने वाले सिंगल हैंड स्टिल ड्रिल। इसमें आपको क्या करना है, आपको अपने नॉर्मल जो आपका स्टांस रहता है उसी स्टांस में स्टिल रहना है और आपको टॉप हैंड से अपने बैट को पकड़ लेना है और दूसरा हाथ आपको अपने पीछे रख लेना है और ये आपको स्विंग करना है ऐसे। आपको कोई भी मूवमेंट नहीं करनी है, बस स्टिल रह के ऐसे स्विंग की प्रैक्टिस करनी है। और आप आंखें भी बंद कर सकते हो और विजुअलाइज कर सकते हो कि कहां कहां की पावर आपकी लग रही है ऐसे स्विंग करने में। इस वाली ड्रिल से आपके टॉप हैंड में कंट्रोल भी काफी इंप्रूव होएगा और ये आपको bat swing की भी आदत लगा देगा, आपकी मसल मेमोरी भी बिल्ड कर देगा। इसमें आपको दोनों हाथों से बैट पकड़ लेना है और अपना स्टांस लेके मूवमेंट के साथ फुल bat swing करना है। ये देखिए, आगे वेट ट्रांसफर करना है अपने फ्रंट लेग पे, फिर आपका हेड फॉलो करेगा और ऐसे फुल स्विंग करना है। स्टांस ऐसे, फिर पीछे आना है फुल स्विंग, फिर पीछे फुल स्विंग। अब थर्ड ड्रिल हम करने वाले हैं डबल बैट स्विंग ड्रिल। इसमें आपको दो बैट की आवश्यकता पड़ेगी। अगर आपके पास दो बैट नहीं है तो आप कोई भी वेट आप अपने बैट से अटैच कर सकते हो और इसके बाद स्विंग कर सकते हो। अब इसमें हमें ये देखो, इन दोनों बैट्स को ऐसे ज्वाइन कर लेना है। ये आपको स्टार्टिंग में ग्रिप करने में थोड़ी सी मुश्किल आ सकती है, बट धीरे धीरे आपको आदत पड़ जाएगी। इसके बाद आपको स्टांस लेना है और वही पूरे मूवमेंट के साथ आपको फुल bat swing करना है। ये ऐसे स्ट्रेट नहीं करना है, ये फुल मूवमेंट करनी है आपको।
दो बैट पकड़ने की वजह से आपका जो वेट है वो बहुत ज्यादा भारी हो जाएगा। अब जैसे ही आप एक बैट साइड में रख दोगे, सिंगल हैंड से जब आप करने जाओगे, ये आपके मसल मेमोरी की वजह से आपका जो बैट है बहुत तेजी से स्विंग करेगा, क्योंकि आपने अभी इससे पहले थोड़ा भारी बैट पकड़ा हुआ था, दो बैट पकड़े हुए थे। आपने ये इंटरनेशनल प्लेयर्स को भी प्रैक्टिस करते हुए देखा होगा, जैसे हार्दिक पांड्या जब उन्हें जाते ही hitting करनी होती है, या फिर ms धोनी को भी देखा होगा, दो बैट से वो बैटिंग करने से पहले प्रैक्टिस करते हैं। उनका क्या होता है, मसल मेमोरी की वजह से वो बैट काफी अच्छी उनको स्विंग मिल जाती है और एक यूज टू हो जाते हैं अंदर मैच में जाने से पहले। तो ये बैट स्विंग के लिए काफी इंपॉर्टेंट ड्रिल है, आपके फोर आर्म से बिल्ड करता है, शोल्डर में भी आपकी पावर लाता है। तो ये थर्ड ड्रिल बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रैक्टिस जरूर किया कीजिए। तो क्रिकेटर्स, आई होप आपको आज की वीडियो से कुछ ना कुछ बैट स्विंग के बारे में सीखने को जरूर मिला होगा। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई और आपको हेल्पफुल लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट में आप अपनी और भी क्वेरीज बता सकते हो, और यार एक प्लेयर का नाम जरूर ड्रॉप कीजिए जिसकी बैट स्विंग बहुत ज्यादा तेज आपको लगती है। मेरे को तो पर्सनली ms धोनी जी की बैट स्विंग बहुत ज्यादा तेज लगती है, क्योंकि वो जो हेलीकॉप्टर शॉट में बैट स्विंग करते हैं यार बहुत तेज होती है। आज की वीडियो में जो मैंने आपको ड्रिल्स बताई, आप घर में भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, ग्राउंड में भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। इन ड्रिल्स को प्रैक्टिस करके आपकी बैट स्विंग डेफिनेटली इंप्रूव होने वाली है। तो आप ऐसे ही प्यार देते रहिए। जिस जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। यहाँ पे देखिए रेड कलर का बटन आ रहा होगा, इस पे दबाइए, सब्सक्राइब कर लीजिए। अब हम आपको मिलेंगे जल्दी एक और नई वीडियो में, तब तक जय हिंद, नमस्कार। भाई रुक जाओ यार। तो ये वाली भी पैरेलल।
I can make my money flip like one, two, three. Fly around the world down to New Delhi. Yeah, while all of a sudden they wanna.